दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल किसमें civil site visit में। तो अगर हम बात करते हैं QAQC इंजीनियर जो होता है क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल का जिसका काम करता है, उसका स्कोप अगर हम इंडस्ट्री में बात करते हैं काफ़ी ज़्यादा, और एक अच्छी जॉब अगर मैं किसी को बोलता हूँ वो QAQC की रहती है। और अगर अगर हम बात करते हैं सैलरी की, तो सैलरी सबसे ज़्यादा QAQC में दिखती है, लेकिन वहाँ हायरिंग बहुत टफ रहती है क्योंकि टेक्निकल नॉलेज उसमें आपको आना चाहिए। और अगर एज ए फ्रेशर आप जाते हो और आपके पास स्किल होती है तो आपको काफ़ी अच्छी सैलरी देखने को मिलती है। जो रेंज रहती है सैलरी की 4.3 से 18 लाख तक रहती है सैलरी। अगर इस ग्राफ के हिसाब से हम समझें, देखो मैं समझाता हूँ आपको, यहाँ अगर आप देख रहे हो ये ज़ीरो से वन का एक्सपीरियंस है फ्रेशर लेवल पे, आपकी सैलरी 4.3 से आ, मतलब 4 लाख पकड़ के चलिए आपका सीटीसी रह सकता है पर ईयर के हिसाब से, काफ़ी अच्छा सीटीसी देखने को मिलता है। वैसे साइट इंजीनियर या कोई दूसरे लेवल पे आप जाते हो तो वहाँ पे आपको 3.5 टू 4 तक मिल जाता है। तो इसमें आपको सैलरी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है और आपके पास मौका है ये सीखने का। और लास्ट डे ऑफर आपके लिए लेके आया हूँ। पहले ये मैं कोर्स आपके लिए अपडेट लाया था मैंने, लेकिन तब 100 सीट्स थी, आज लास्ट डे ऑफर है, 43 सीट्स खाली हैं, तो जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लेना। आप अगर फ्रेशर हो, कॉलेज स्टूडेंट हो, वर्किंग प्रोफेशनल हो, लैब असिस्टेंट हो, diploma, B Tech, M Tech, non technical person, तो आपके पास मौका है सीखने का। तो इस मौके को गवाओ नहीं, क्योंकि जॉब्स जो रहती हैं L N T, Shapoorji Pallonji, Afcons, Tata, Dilip Buildcon और भी ऐसी काफ़ी एम एन सी कंपनीज और बिल्डर्स, कॉन्ट्रैक्टर, हर जगह क्वालिटी इंजीनियर की ज़रूरत पड़ती है। और इसमें जो टॉपिक आपके कवर किए जाएंगे वो कंप्लीट आपको बेसिक से एडवांस तक लिया जाएगा। भले आप किसी टनल कंस्ट्रक्शन में जा रहे हो, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में जा रहे हो या रोड हाईवे कंस्ट्रक्शन में जा रहे हो, हर जगह सेम लगा लो जो सिलेबस रहता है, जो प्रोसेस रहता है वो सेम रहता है। सॉइल टेस्ट हो गए, फॉर्मेट्स हो गए, जहाँ जो डॉक्यूमेंट्स हो गए, वो सब चीज़ें आपको करवाई जाएंगी। क्योंकि अगर हम हाईवे में बात करें, सब ग्रेड हो गया, अदन शोल्डर हो गया, उसका जो साइट पे क्वालिटी टेस्ट किया जाता है दो टाइप के होते हैं। देखो QAQC का काम एक तो फील्ड पे भी होगा और लैब में भी जाके होगा, तो दोनों चीज़ें आपको यहाँ सिखाई जाएंगी। यहाँ आप देख रहे हो ग्रेनुलर, ग्रेनुलर सब बेस, उसका पूरा सैंपल कलेक्शन कैसे करते हैं, ग्रेन साइज, फिर उसके एनालिसिस, फिर जो अटरबर्ग लिमिट रहती है, प्लास्टिसिटी इंडेक्स रहता है, एमडीडी रहता है, maximum dry density, water absorption, aggregate impact value, design mix, ये मिक्स डिज़ाइन सब कुछ किया जाएगा। फिर क्वालिटी एश्योरेंस, ये हो गया कंट्रोल का काम। फिर, फिर एफडीटी, मॉइस्चर कंटेंट, फिर सरफेस लेवल टेस्ट, ये सब चीज़ें मतलब हर एक लेयर में, लेयर बाय लेयर आपको टेस्ट करने पड़ते हैं और हर जगह अलग अलग टेस्ट रहते हैं, वो सब चीज़ें इस कोर्स में आपको सिखाई जाएंगी। जैसे लेयर का काम खत्म हो गया, फिर आपके कोट आ जाते हैं ऊपर, प्राइम कोट हो गया, टैग कोट हो गया, उसका टेस्ट कैसे करना है, फिर बिटुमिन का टेस्ट कैसे करना है, ड्राई लीन कंक्रीट पीसीसी का टेस्ट कैसे करना है, पेवमेंट क्वालिटी कंक्रीट का, स्टील रेनफोर्समेंट का, ये सब टेस्ट आपको सिखाए जाएंगे।
उसमें लाइफ टाइम वैलिडिटी आपकी कोर्स की रहने वाली है। आप सीख सकते हो, आपके बच्चे सीख सकते हैं, बच्चों के बच्चे सीख सकते हैं और आप कभी भी रिवीजन कर सकते हो। ये हमेशा मैं बोलता हूँ क्योंकि लाइफ टाइम वैलिडिटी मिल रही है। एक और ऑप्शन आपको देता हूँ, कोर्स लीजिए और फ्रेंड को भी साथ में पढ़ा लीजिए, ये भी मौका आपके पास रहता है। वैलिड आईएसओ सर्टिफिकेट मिलेगा, रेगुलर डाउट सॉल्विंग सेशन रहेंगे, प्रैक्टिस के लिए मटेरियल डाटा पीडीएफ आपको दी जाएगी, एक्सेल शीट्स दी जाएंगे, फॉर्मेट्स दिए जाएंगे, आईटीपीज जो होती हैं या जो फॉर्मेट्स रहते हैं वो सब कुछ आपको मिलने वाला है। आपको सर्टिफिकेट मिलेगा जो आपको बताएगा, आपके इंटरव्यूअर को बताएगा या आपके क्लाइंट को बताएगा कि आपने किसका क्वालिटी इंश्योरेंस का इसका नॉलेज है आपके पास। QAQC लास्ट डे ऑफर है ना, वन ट्रिपल नाइन का कोर्स रहेगा, एक्चुअल प्राइस टेन थाउजेंड है। इस ऑफर को गवाओ मत, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ऐप को डाउनलोड करो और जल्दी से जाके अप्लाई कर लो।